जय हिंद। आज है 14 फरवरी 2024 और 14 फरवरी 2024 से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन के बारे में जानेंगे। पहला क्वेश्चन है, विश्व की पहली हवाई टैक्सी सेवा कहाँ शुरू होने वाली है? तो इसी साल शुरू होगा दुबई में। कहाँ पे? दुबई में शुरू होगा। और इसमें कुल पाँच यात्री बैठेंगे, मतलब ड्राइवर को लेकर कुल पाँच यात्री होंगे। एक ड्राइवर होगा और चार या, चार यात्री बैठेंगे। एक ड्राइवर और चार यात्री मिलकर कुल पाँच लोग बैठ पाएंगे इसमें। और ये चार बैटरी से चलेगा, चार बैटरी इसमें लगी रहेगी। और एक बार जब चार्ज होगा तो एक सौ इकसठ किलोमीटर, कितना चलेगा? एक सौ इकसठ किलोमीटर चलेगा। चार बैटरी इसमें लगी रहेगी और एक सौ इकसठ किलोमीटर चलेगा। और इसका जो स्पीड होगा, मैक्सिमम स्पीड तीन सौ इक्कीस किलोमीटर किमी पर आवर होगा। यानी कि ये लगातार अगर आधा घंटा फुल स्पीड में चले तो आधा हो ही जाएगा, सोलह दूना बत्तीस। तो आधा घंटा अगर चलता है लगातार तो बैठ जाएगा, चारों बैटरी बैठ जाएंगी। वैसे तो आधा घंटा लगातार कहाँ चलेगा, उतना दूर तो नहीं चल पाएगा। अब ये और ये जो है, जैसे जहाज़ उतरता है तो उसके लिए एक ट्रेंगल से, मतलब एंगल में उतरता है जहाज़ उतरने के लिए, नीचे जब डाउन होता है तो लैंडिंग होता है तो वो एंगल चाहिए, लेकिन इसके लिए वैसा कुछ नहीं है। ढेला का जैसे ऐसे अचानक से उतर जाएगा, चिड़िया जैसे उतरती है वैसे भी जहाँ उतारना हो उसको उतर जाएगा। ये टैक्सी सेवा, हवाई टैक्सी सेवा शुरू होने वाला है दुबई में। अगला, बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप 2024 कहाँ खेला जा रहा है? तो मलेशिया में खेला जा रहा है। कहाँ? मलेशिया में खेला जा रहा है। मलेशिया, मलेशिया का शाह आलम स्टेडियम है। कहाँ पे? मलेशिया के शाह आलम स्टेडियम में खेला जा रहा है। ये 18 तारीख तक चलेगा। 18 को इसका अंतिम मतलब फाइनल जो मैच होगा 18 तारीख को होगा, 18 फरवरी को, 18 फरवरी होगा। अब मलेशिया के बारे में जान लेते हैं। तो मलेशिया की राजधानी कहाँ है? कुआलालंपुर। लेकिन कुआलालंपुर अब नहीं है, उसको हटा दिया गया है क्योंकि समुद्री एरिया थोड़ा ऊपर आ गया, समुद्री पानी, इसके वजह से वहाँ से हटा के कुआलालंपुर से पुत्रजया कर दिया गया। वहाँ की राजधानी कहाँ हो गई अब? कुआलालंपुर से पुत्रजया। और यहाँ की मुद्रा क्या है? रिंगगिट। रिंगगिट, मलेशिया की मुद्रा रिंगगिट। अगला है कि पीएम मोदी, प्रधानमंत्री मोदी जी कौन से दो देशों में तीन दिन के आधिकारिक यात्रा पर गए हैं? तो यूएई और कतर, कतर और यूएई, यूएई दो दिन कतर में रहेंगे और एक दिन यूएई में रहेंगे। तो अभी तो कतर से हमारे देश के जो नौसैनिक थे उनके ऊपर जो आरोप लगा था, फांसी की सज़ा हो गई थी, मतलब मृत्यु सज़ा ही मिल गया था। उसके बाद से फिर सज़ा कम हुआ और कुछ ऐसा भारत का चमत्कार या फिर भारत की जो कूटनीतिक राजनीतिक जो भी बातें समझ लीजिए, जो मजबूती है भारत की, उसके वजह से हमारे देश के जो सैनिक थे उन लोगों को रिहा कर दिया। कहाँ? कतर का अदालत ने उन लोगों को रिहा कर दिया है। अगला है कि तमिलनाडु के किस मंत्री को जेल से जमानत नहीं मिलने पर त्यागपत्र देना पड़ा है? तो भी सेंथिल एक जो नेता हैं, भी सेंथिल, त्यागपत्र देना पड़ा है, भी सेंथिल।
भी सेंथिल, इनको अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ा है। अब कहाँ है, जेल में है ये, तो अब पता ही है नौकरी के मामले में ज़मीन दीजिए नौकरी लीजिए, बिहार में चला था तो ये वैसे ये भी थे कि नौकरी आ, नौकरी लीजिए रिश्वत दीजिए नौकरी लीजिए। पता नहीं नेता कहाँ ये सब रिश्वत ले रहे हैं। अभी हेमंत सोरेन थे, उनके ऊपर ईडी का छापा पड़ा तो फिर वो मुख्यमंत्री से जो पद था वो छोड़ना पड़ा। यही सब हो रहा है, नेता पता नहीं घोटाला कहाँ कर रहे हैं, सब कुछ तो मिलता ही है। जब चुनाव आता है तो उस समय सीधा गाय बन के रहते हैं कि हम ये करेंगे, भारत के लिए सब कुछ करेंगे, भारत की जनता ही सब कुछ है, जनता हमारे लिए सब कुछ है। जैसे चुनाव जीत जाते हैं तो जनता अब कुछ नहीं है, पहले पैसा है बाद में जनता है। अब नेता लोग के पता नहीं कौन कौन सा मन क्या क्या रास आता है। किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने एटीपी सिंगल्स रैंकिंग में शीर्ष सौ में जगह बनाई है? तो ये सुमित नागल, किसने? सुमित नागल ने शीर्ष सौ में जगह बनाई है। को अंठानवे रैंकिंग में, सौ नहीं बल्कि अंठानवे रैंकिंग है इनका, अंठानवे स्थान पे आए हैं, अंठानवे स्थान पर, अंठानवा स्थान पे आए हैं। कौन है? सुमित नागल। कहाँ लिखे इसको, यहीं लिख देते हैं, सुमित नागल, सुमित नागल अंठानवे स्थान पे आए हैं। और ये एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Association of tennis professionals, association of tennis professionals. 2019 में जैसे ये आए हैं सौ, मतलब शीर्ष सौ में आए हुए हैं, तो 2019 में भी पी गुणेश्वरन थे, वो भी शीर्ष सौ में जगह बनाए थे। 2019 में पी गुणेश्वरन शीर्ष सौ में जगह बनाए थे। अगला कि तेरह फरवरी को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय रेडियो दिवस का विषय क्या था? ये जो रेडियो दिवस मनाया गया तेरह तारीख को, उसका विषय था एक सदी की सूचना, एक सदी की सूचना, एक सदी की सूचना की सूचना, मनोरंजन और शिक्षा, मनोरंजन, मनोरंजन और शिक्षा। थीम को याद रखिएगा, ये थीम अधिकतर पूछ देता है एग्जाम में, जो Current Affairs का जो एग्जाम होता है, पेपर जो बनता है उसमें Current Affairs में पूछ देता है कि जो रेडियो दिवस मनाया गया था उसका थीम क्या था। तो एक सदी की सूचना, मनोरंजन और शिक्षा। अगला देख लेते हैं, किस राज्य में हुक्का बार यानी हुक्का पार्लर पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो तेलंगाना में। कहाँ पे लगाया गया है? तेलंगाना में हुक्का बार पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तेलंगाना में हुक्का बार पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। दारू पी पी के हुक्का बार एकदम पता नहीं हुक्का बार धुकनी रहता है, जो सिगरेट पीते हैं और भी सारी चीज़ हैं नशा वाला चीज़। तो ये सब अगर प्रतिबंध ही जब लगा है हुक्का बार पे, तो जहाँ प्रोडक्ट इसका उत्पादन जहाँ हो रहा है वहीं पे बंद लगा, उसको भी बंद कर दीजिए। अभी जो कुछ देर पहले हुआ था कि अगर कोई जो किसान है, किसान क्या जो सब्जी बेचने वाले हैं, उनके पास अगर थैला मिल जाता है तो उनके ऊपर जुर्माना लगता था। उनके ऊपर क्या जुर्माना लगाना, जहाँ बन रहा है वहीं पे प्रतिबंध लगा दीजिए कि हाँ पॉलीथीन नहीं बनेगा, ना बनेगा ना किसी के पास आएगा। तो ये सब प्रतिबंध वहाँ लगाना चाहिए। बाकी पता नहीं सरकार क्या क्या सोच के कहाँ कहाँ प्रतिबंध लगाती है। चेन्नई के किस विश्वविद्यालय में दो दिवसीय रेडियो सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो अन्ना विश्वविद्यालय में। कहाँ पे? अन्ना विश्वविद्यालय, अन्ना विश्वविद्यालय में, अन्ना विश्वविद्यालय में ये रेडियो दिवस, रेडियो सम्मेलन आयोजित किया गया है। और इसमें 117, इसमें कुल 117 जो रेडियो संस्थान है, रेडियो संस्थान है वो भाग लिया है। और भारत में जो सामुदायिक रे, रेडियो था, रेडियो मतलब है, भारत में जो सामुदायिक रेडियो है उसकी शुरुआत 2002 में हुई थी। सामुदायिक की बात कर रहे हैं, जो सामुदायिक रेडियो है उसकी शुरुआत 2002 में हुई थी। पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहाँ पर संगीत नाटक अकादमी का उद्घाटन किया है? हैदराबाद में। कहाँ पे? हैदराबाद, हैदराबाद में, हैदराबाद में संगीत नाटक अकादमी का उद्घाटन किया है। ये मातृभाषा को बढ़ावा देने के लिए और संगीत के, संगीत और भी मतलब सांस्कृतिक कार्य के लिए, कार्य में बढ़ावा देने के लिए इसका उद्घाटन किया गया है। मोदी जी जब से आए हैं मातृभाषा पे ध्यान दे रहे हैं। बात सही है, मातृभाषा को ज़्यादा महत्व देना चाहिए, लेकिन आज के परिवेश में क्या है कि लगता है सबको, आज के समय जो पेरेंट्स हैं, माँ बाप जो हैं, उनको लगता है कि अगर हमारा जो हमारा बेटा है अगर इंग्लिश नहीं जानता है, अंग्रेजी नहीं जानता तो उसके पास कुछ ज्ञान नहीं है। लेकिन ये शायद गलत है कि मतलब भाषा से नहीं कहा जा सकता कि कोई ज्ञानी है। फिर भी हैदराबाद। अगला कि हुरुन इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बना है? रिलायंस बना है। कौन? Reliance Industries Limited, R I L, Reliance सबसे मूल्यवान कंपनी बन गया है। पहले स्थान पे ये है, दूसरा स्थान पे है टी सी एस, दूसरे स्थान पे कौन है? टी सी एस, और तीसरे स्थान पे है H D F C, H D F C, तीसरे स्थान पे है एच डी एफ सी सबसे मूल्यवान कंपनी में। पहले स्थान पे रिलायंस है अंबानी जी का, और विश्व में तो एशिया में पहले स्थान पे है, एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति अंबानी जी हैं, और विश्व में ग्यारहवें स्थान पे है। अभी जो फोर्ब्स ने एक रिपोर्ट निकाला था उसमें विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गया है? बर्नार्ड अर्नाल्ट थे, मन बने हुए हैं वो। और ये भारत के जो है अपने अंबानी जी विश्व के ग्यारहवें नंबर के सबसे अमीर व्यक्ति हैं और एशिया के पहले अमीर व्यक्ति हैं। अगला, प्रत्येक वर्ष 14 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो अभी मनाया जाता है तो वैलेंटाइन डे। वैलेंटाइन एक संत का नाम था, वैलेंटाइन, वैलेंटाइन वैलेंटाइन दिवस मनाया जाता है। तो वैलेंटाइन को मतलब दिवस, ये एक नाम है, एक संत का नाम है वैलेंटाइन, जो कैथोलिक कैथोलिक पादरी थे और रोम में रहते थे। तीसरी शताब्दी के आसपास ये रोम में एक कैथोलिक पादरी थे, उनके नाम पर वैलेंटाइन दिवस मनाया जाता है। लेकिन आज के परिवेश में वैलेंटाइन का मतलब ही कुछ और हो गया है। दस रुपये का डेयरी मिल्क में ड्रीम पता नहीं कहाँ कहाँ तक चला जाता है। ठीक है, जो सोच है अपनी वो अलग अलग है। ये आज का कुछ Current Affairs के क्वेश्चन थे, इसको याद रखिएगा। जय हिंद।